दोस्तो कई लोग ऐसे होते हैं जो किसी के सामने या फिर भीड में अपनी बात नहीं बोल पाते हैं या अगर उनके सामने जादो लोग हैं तो वो अपनी बात रखने में घबराते हैं या कई लोग ऐसे होते हैं जो भीड में बोलने से घबराते हैं लेकिन दोस्तों आज के समय में इस घबराहट को दूर करना बेहर ज़रूरी है नहीं तो आपकी ये आदत आपको जिनकी बढ़ नुकसान पहुचाती रहेगी कई बार लोग किसी के सामने अपनी बात बोलने या भीड़ के सामने अपनी बात रख्माने में नाकाम हो जाते हैं और इसकी सर फूर एक ही वज़ा होती है और वो है आपका डर जिसे हम आपकी घबराहट भी कह सकते हैं लेकिन क्या आप जानते कि लोगों को इस तरह की गवराहट क्यों होती है? तो आपको बता दू कि ऐसा इस वज़ेस होता है क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि अगर वो भीर में या फिर कुछ लोगों के सामने अपनी बात कहेंगे तो लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे या फिर उनकी बात गलत वे तो लोग उनका मज़ाग उड़ाएंगे सिरफ इस दर की वज़े से ही लोग किसी के सामने अपनी बात रखने में नाकाम हो जाते हैं दुस्तो लोगों के सामने बोल पाने में hesitate होना या फिर घबराना ये एक आम बात है लेकिन आप अकेले ऐसे नहीं है जिने बीड के सामने बोलने में डर लगता हो या फिर घबराहट मैसूस होती हो दोस्तों according to science ऐसे समय में हमारी body पर एक अलग तरह का pressure होता है जो आपकी आवाज को दवाने का काम करता है आपकी body में एक तरह का तनाव फैल जाता है और जिसकी वज़े से आपकी vocal cord डबने लगती है जिससे आपकी आवाज धीमी हो जाती है और आप बोलना बंद कर देते हैं लेकिन कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो अपनी बात को अपनी office, दोस्त और रिस्तेदारों के सामने भी नहीं रख पाते हैं उन लोगों में एक तरह का phobia होता है अगर आप लोगों के सामने अपनी बात रखना चाहते हैं तो इसके लिए आपका बोलना ज़रूरी है और साथी आपके डर का बाहर निकलना भी ज़रूरी है तो इसके लिए एक exercise के बारे में बता है जो आपकी घबराहट को कम करने का काम करेगी और ये कोई मुस्किल exercise नहीं है ये सिर्फ एक लंबी सांस लेने की exercise है जब आप किसी के सामने बोलने की तैयारी कर रहे हो तो बोलने से पहले आपके एक लंबी सांस ज़रूर लेनी है और ये आपकी घबराहट को दूर करने का काम करेगी साथी आप अपनी घबराहट को हमेरसा के लिए दूर करने के लिए कई तरह की practice कर सकते है अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जब किसी को किसी चीज की जानकारी नहीं होती है या फिर अधूरी जानकारी होती है तो उस सर में भी गवराहट होती है तो ऐसे में आपको कोशिश यह करना है कि जिस सब्जेक या जिस टॉपिक पर आप बोलना चाहरे हैं आपको उसकी सारी जानकारी हो और अगर आपको सब्जक्क की या उस टॉपिक की फूरी जानकारी है तो उसके बोलने की प्रैक्टिस को दो-तिन बार जरूर करें ऐसा करने से आपका confidence बढ़ेगा और आप आगे भी उस सब्जक्क या टॉपिक पर अच्छे से बोल पाएंगे इसके लाबा किसी के सामने बोलने से पहले आपका कई तरह की तैयारी करना भी जरूरी होता है आपको बोलने की प्लानिंग करना चाहिए जैसे आप लोगों के सामने अपने विचारों को अच्छी तरीके से पेश कर पाएं तो अगर आप इस बातें का ध्यान रखते हैं मतलब बोलने की प्रैक्स करते हैं प्लानिक करते हैं अपनी दर पर काबू करने की कोशिश करते हैं तो आप लोगों के सामने अपनी बात को ज़रू रख पाएंगे तो उमीद करते हूं आपके वीडियो पसंद आयोगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरू करें, इस तरह कि वीडियो आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर आपके कोई सवाल है सुजाब है तो कॉमेंट वक्स में कॉमेंट कर के के बता है, और